इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम के लिए आरपीएससी द्वारा 2023 में जितनी भी भर्ती परीक्षाएं हुई थी उनमें पूछे गए राजस्थान जीके के क्वेश्चन की चर्चा करूंगा। इतने दिन मैंने आपको असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम में पूछे गए राजस्थान जीके की सीरीज करवाई थी, वो कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं आपको 2023 में जितनी भी भर्तियों में राजस्थान जीके के जो क्वेश्चन आरपीएससी ने पूछे हैं उनके बारे में चर्चा करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और अगर अभी तक आपने हमारी असिस्टेंट प्रोफेसर एग्जाम की प्लेलिस्ट नहीं देखी है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके देख सकते हो। कोई भी अपडेट जानने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हो, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। तो अब बात करता हूं इस वीडियो में 2023 का आरएस प्री का जो पेपर था उसमें पूछे गए सिर्फ राजस्थान जीके के क्वेश्चन की ही चर्चा करूंगा, क्योंकि आपके सात तारीख के पेपर में सिर्फ राजस्थान जीके ही आएगी, इंडिया जीके नहीं आएगी, इसलिए इसमें मैं आपके जो राजस्थान जीके से क्वेश्चन पूछे गए थे उन्हीं की चर्चा करूंगा। तो क्वेश्चन नंबर सबसे पहले आता है आपके सामने स्क्रीन पर। क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन से जिलों का समूह प्राप्त मानसूनी वर्षा की मात्रा के अनुसार अवरोही क्रम में सही ढंग से व्यवस्थित है, यानी कि घटते हुए क्रम में मानसूनी वर्षा की मात्रा के अनुसार कौन सा क्रम है वो सही है। आपके पास ऑप्शन है धौलपुर, राजसमंद, जालोर, भीलवाड़ा, बारा, सीकर, राजसमंद, जालोर, धौलपुर, पाली, जयपुर, भरतपुर या अनुत्तरित प्रश्न। तो ध्यान रखें इस बार असिस्टेंट प्रोफेसर में भी आपको पांच ऑप्शन देखने को मिलेगा। जिस तरह से ये इस पेपर में आरएस के में आप देख सकते हो पांच ऑप्शन इसी तरह अनुत्तरित प्रश्न का देखने को मिलेगा। अगर आपको आंसर नहीं आए तो आप पांचों आंसर पे गोला भरें, अगर आए तो आप वो जो आपको आ रहा है वो सेलेक्ट करें। अब बात करता हूं क्वेश्चन नंबर इसका answer A, Dholpur, Rajsamand, Jalore, A आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन तीन नदियों के संगम को त्रिवेणी कहा जाता है? आपके पास ऑप्शन है बनास, मेनाल, बेड़च, गंभीरी, मानसी, धूंध, कोठारी, खोरी, बेड़च, सोम, आहू, बांडी या अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका राइट आंसर हो जाएगा। इन ऑप्शन के अकॉर्डिंग देखा जाए तो त्रिवेणी संगम बनास, मेनाल और बेड़च को कहा जाता है। ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन राजस्थान जीके का क्वेश्चन नंबर आठ आपसे पूछा गया था, क्योंकि इससे पहले जो है ये इंडिया जीके के क्वेश्चन है जो कि आपके असिस्टेंट प्रोफेसर में सिर्फ राजस्थान जीके के ही है, इसलिए आपको सिर्फ राजस्थान जीके के ही क्वेश्चन करवा रहा हूँ। माही बजाज सागर परियोजना एक संयुक्त उद्यम है राजस्थान, पंजाब तथा गुजरात का, गुजरात तथा राजस्थान का, राजस्थान, गुजरात तथा मध्य प्रदेश का, मध्य प्रदेश तथा राजस्थान का या अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा माही बजाज सागर परियोजना ये एक संयुक्त उद्यम किसका है? गुजरात तथा राजस्थान का। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वर्ष 2001 से 11 के मध्य में न्यूनतम दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला कौन सा है? बाड़मेर, गंगानगर, पाली, बूंदी, अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा 2001 से लेकर 2011 के मध्य न्यूनतम दशकीय जनसंख्या वृद्धि दर वाला जिला है वो श्री गंगानगर है। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में काला खूटा, लीलवानी, नारदिया और तिमा मोरी किस खनिज के उत्पादक क्षेत्र है? मैंगनीज, टंगस्टन, तांबा, लोह अयस्क, अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ये सभी उत्पादक क्षेत्र मैंगनीज के हैं, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, काली सिंध सुपर ताप बिजली स्टेशन कहाँ अवस्थित है? बारां में, झालावाड़ में, डूंगरपुर में, बांसवाड़ा में, अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा काली सिंध सुपर ताप बिजली स्टेशन है ये आपके झालावाड़ में स्थित है, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको बताना है कि कौन सा सुमेलित नहीं है। एक साइड वन्यजीव अभ्यारण्य दे रखे हैं और दूसरी साइड जिले दे रखे हैं, आपको बताना है कौन सा इनमें से सुमेलित नहीं है, वो आपको सेलेक्ट करना है। तो शेरगढ़ बूंदी, बस्सी चित्तौड़गढ़, रामसागर वन विहार, धौलपुर, सीता माता प्रतापगढ़ या अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका सुमेलित नहीं है शेरगढ़, जिसका आंसर यहाँ बूंदी दे रखा है, ये गलत है। आपको नीचे कमेंट बॉक्स में बताना शेरगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य किस जिले में स्थित है, ये आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, माही कंचन तथा R C B nine one one संकर किस्में किसकी है? मक्का तथा जौ की, मक्का तथा चावल की, मक्का तथा बाजरे की, बाजरे तथा मक्के की या अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा माही कंचन तथा R C B nine one one संकर किस्में किसकी है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा मक्का तथा बाजरे की है, सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन राजस्थान जीके का है, तेरह के बाद सत्रहवां नंबर का क्वेश्चन है जो कि राजस्थान जीके का है। तो क्वेश्चन है आपके सामने, नथमल जी की हवेली कहाँ स्थित है? बाड़मेर, बीकानेर, जोधपुर, जैसलमेर, अनुत्तरित प्रश्न। तो आपका राइट आंसर हो जाएगा नथमल जी की हवेली है ये आपके स्थित है जैसलमेर में, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के संबंध में त्रुटिपूर्ण कथन को पहचानिए और आपको वो त्रुटि त्रुटिपूर्ण कथन कौन सा है वो आपको सेलेक्ट करना है। पहला है डॉक्टर एस राधाकृष्णन राज्यसभा के एकमात्र सभापति है जो लगातार दो कार्यकाल इस पद पर रहे हैं। नेक्स्ट है प्रथम संविधान संशोधन के लिए राज्यसभा का अनुसमर्थन नहीं लिया गया था। नेक्स्ट है वर्तमान में संघ राज्य क्षेत्रों से आठ सदस्य राज्यसभा में निर्वाचित होते हैं। और लास्ट है तीन अवसरों पर राज्यसभा तथा लोकसभा की संयुक्त बैठक आयोजित हुई है। तो इसमें त्रुटिपूर्ण कथन आपका ए है, राधाकृष्ण राज्यसभा के एकमात्र सभापति है जो लगातार दो कार्यकाल इस पद पर है, ये आपका गलत है, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन राजस्थान जीके का आपका क्वेश्चन नंबर 25, 25 नंबर का क्वेश्चन है राजस्थान जीके का, जो कि आरएस में पूछा गया था 2023 में।
निम्न में से कौन सा कथन राजस्थान के मुख्यमंत्री के संबंध में सही नहीं है? पहला दे रखा है मोहनलाल सुखाड़िया ने चार बार मुख्यमंत्री पद की शपथ ली। उन्नीस सौ पचहत्तर के आपातकाल के समय मुख्यमंत्री हरिदेव जोशी थे। बरकतुल्ला का सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री रहे। सी एस वेंकटाचार्य निर्वाचित मुख्यमंत्री नहीं थे या अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, बरकतुल्ला खां सबसे कम समय तक मुख्यमंत्री रहे हैं, सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। डेली आपको इसी तरह अब देखने को मिलेंगे आरपीएससी 2023 में पूछे गए राजस्थान जीके के क्वेश्चन, और इसके अलावा इवनिंग में पौने पाँच बजे आपको लास्ट चार मंथ की राजस्थान करंट अफेयर के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। और अगर अभी तक आपने हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। कोई भी अपडेट होगी सबसे पहले आपको टेलीग्राम ग्रुप पे देखने को मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान की मंत्रिपरिषद की न्यूनतम सदस्य संख्या क्या हो सकती है? बारह, दस, आठ, पाँच, अनुत्तरित प्रश्न। तो आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, राजस्थान की मंत्रिपरिषद की न्यूनतम सदस्य संख्या है वो हो सकती है बारह, ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2022 के राष्ट्रपति के निर्वाचन में राजस्थान विधानसभा के प्रत्येक सदस्य का मत मूल्य कितना था? एक सौ उनपचास, एक सौ बत्तीस, एक सौ उनतीस, एक सौ सोलह, अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक सौ उनतीस, सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद दो सौ सत्रह वन के अनुसार राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति से भिन्न किसी न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति किसके परामर्श उपरांत करेगा? राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति भारत के महान्यायवादी तथा राजस्थान के राज्यपाल, या राजस्थान के राज्यपाल भारत के मुख्य न्यायमूर्ति तथा राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति, या संघ के कानून और न्याय मंत्री तथा राजस्थान के राज्यपाल, या फिर भारत के मुख्य न्यायमूर्ति तथा राजस्थान के राज्यपाल। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, राजस्थान के राज्यपाल भारत के मुख्य न्यायमूर्ति तथा राजस्थान उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायमूर्ति, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किसकी सिफारिश पर राजस्थान में राज प्रमुख के पद को समाप्त कर राज्यपाल की व्यवस्था की गई है? राज्य विधानसभा, संविधान सभा, राज्य पुनर्गठन आयोग, राज्य प्रशासनिक सुधार आयोग या अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा सी हो जाएगा, राज्य पुनर्गठन आयोग, सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक Rajasthan urban drinking water sewerage and infrastructure corporation limited का हिस्सा नहीं है, वो आपको सेलेक्ट करना है। ऑप्शन नंबर ए है Rajasthan urban infrastructure finance and development corporation limited, next है राजस्थान आवास विकास इंफ्रास्ट्रक्चर लिमिटेड, नेक्स्ट है राजस्थान हाउसिंग बोर्ड, नेक्स्ट है Rajasthan urban infrastructure development project या अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा कि इंफ्रास्ट्रक्चर कॉर्पोरेशन लिमिटेड का हिस्सा नहीं है, वो नहीं है आपका C option Rajasthan housing board, C आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस संशोधन अधिनियम द्वारा ग्राम सेवक को ग्राम विकास अधिकारी से प्रतिस्थापित किया गया? राजस्थान पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2015, राजस्थान पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2017, राजस्थान पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2019 या राजस्थान पंचायती राज संशोधन अधिनियम 2021। तो किस संशोधन के तहत ग्राम सेवक को ग्राम विकास अधिकारी से प्रतिस्थापित किया गया है? इसमें आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, राजस्थान पंचायती राज अधिनियम 2021, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान लोक सेवा आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और कौन सा कथन सही है कौन सा नहीं है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो पहला है कि आयोग के अध्यक्ष और सदस्य राजस्थान के राज्यपाल द्वारा नियुक्त होते हैं, ये एकदम सही है। आयोग के अध्यक्ष या कोई अन्य सदस्य केवल राष्ट्रपति की आज्ञा से अपने पद से हटाए जा सकते हैं, ये भी सही है। यानी कि पहला और दूसरा दोनों सही है, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तहसीलदार की नियुक्ति होती है संघ लोक सेवा आयोग द्वारा, कर्मचारी चयन आयोग द्वारा, राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा, राजस्व मंडल द्वारा या अनुत्तरित प्रश्न। तो तहसीलदार की जो नियुक्ति है वो राजस्व मंडल द्वारा होती है, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2014 में नरपत मल की अध्यक्षता में गठित समिति निम्न में से किस विषय से संबंधित है? पंचायती राज, मानवाधिकार, राज्यपाल, लोकायुक्त या अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा 2014 में नर्मत नरपत मल की अध्यक्षता में गठित समिति है वो किस विषय से संबंधित है? लोकायुक्त से संबंधित है, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान के राज्य निर्वाचन आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और कौन सा सही है कौन सा नहीं है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो पहला, भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ तैंतालीस ट के अधीन जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे में इसका गठन किया गया, एकदम सही है। राज्य निर्वाचन आयोग के प्रधानत्व में यह एक सदस्यीय आयोग है, यह भी सही है। तो करेक्ट आंसर पहला और दूसरा दोनों सही है, बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें। नेक्स्ट क्वेश्चन, अप्रैल 2023 में राज्य सरकार द्वारा राजस्थान राज्य सूचना आयोग की एक पीठ की स्थापना किस शहर में किया जाना स्वीकृत किया गया है? अजमेर, कोटा, जोधपुर, उदयपुर, अनुत्तरित प्रश्न। तो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा जोधपुर, सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस योजना का संबंध इस नारे से है, कोई भूखा ना सोए? बाल गोपाल योजना, इंदिरा गांधी रोजगार गारंटी योजना, अन्नपूर्णा फूड पैकेट योजना, इंदिरा रसोई योजना, अनुत्तरित प्रश्न। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर इंदिरा रसोई योजना है, डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान राज्य मानवाधिकार आयोग के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, कौन सा सही है वो आपको सेलेक्ट करना और कौन सा गलत है वो आपको बताना, मतलब कि सही कौन सा है इनमें से। तो पहला है मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम 2006 के प्रावधान अनुसार आयोग में एक अध्यक्ष और चार सदस्य हैं। दूसरा, वर्तमान में न्यायमूर्ति गोपाल कृष्ण व्यास इसके अध्यक्ष हैं। तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा केवल सेकंड सही है, फर्स्ट गलत है, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन राजस्थान जीके का 42 नंबर का क्वेश्चन है कि इंदिरा गांधी शहरी राज रोजगार गारंटी योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। कथन फर्स्ट है कि यह शहरी इलाकों में निवास करने वाले परिवार को 125 दिन के प्रतिवर्ष रोजगार की गारंटी देता है। पंजीकरण के बाद पात्र अभ्यर्थी को 30 दिवस में रोजगार उपलब्ध करवाया जाता है। तो इसमें आपका करेक्ट है, केवल फर्स्ट सत्य है, यानी कि डी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने स्क्रीन पर राजस्थान जीके का क्वेश्चन है 49 नंबर का। राजस्थान में अटल भूजल योजना के लिए कौन सा कथन सही है वो आपको सेलेक्ट करना है। पहला है अटल भूजल योजना भारत सरकार की वित्तीय सहायता से राजस्थान सरकार द्वारा चलाई जा रही है, क्या ये कथन सत्य है? तो ये आपका असत्य है। दूसरा, इस योजना का फोकस भूजल प्रबंध में सुधार करना और उसके गिरते स्तर को रोकना है, ये आपका सत्य है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान की मुख्यमंत्री लघु उद्योग प्रोत्साहन योजना के बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है वो आपको सेलेक्ट करना है। तो इसमें से कौन सा तथ्य सही नहीं है? पहला दे रखा है इस योजना में लघु क्षेत्र के उद्यमियों को 15 करोड़ तक के ऋणों पर 4% का ब्याज अनुदान दिया जा रहा है। आपका पहला ही कथन है असत्य हो गया, बाकी देखने की भी जरूरत नहीं, इसका करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा ए। नेक्स्ट क्वेश्चन, वर्ष 2022-23 में राजस्थान के सेवा क्षेत्र में प्रचलित मूल्य पर सकल राज्य मूल्यवर्धन में किस उप क्षेत्र का योगदान सर्वाधिक रहा है? तो इसमें आपका सर्वाधिक योगदान रहा है व्यापार, होटल और जलपान गृह का, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, गत वर्ष की तुलना में वर्ष 2022-23 में राजस्थान के सकल राज्य मूल्यवर्धन में किस क्षेत्र के योगदान में सर्वाधिक वृद्धि होने का अनुमान है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सेवा क्षेत्र में सर्वाधिक वृद्धि होने का अनुमान है, बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। आज का लास्ट क्वेश्चन है, राजस्थान राज्य राजमार्ग विकास कार्यक्रम सेकंड परियोजना के अंतर्गत 801 किलोमीटर लंबाई के 11 राजमार्ग का उन्नयन किस एजेंसी द्वारा वित्त पोषित है? तो इसमें आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा विश्व बैंक एजेंसी द्वारा वित्त पोषित है, सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो ये थे आज के क्वेश्चन आपके, जो कि आरपीएससी द्वारा 2023 में पूछे गए राजस्थान जीके के क्वेश्चन है। डेली ये सीरीज आपको मॉर्निंग में 10:30 बजे देखने को मिलेगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें।